सात जुलाई 2016 ये एक ऐसा दिन था जिस दिन एक ऐसे इंसान की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई, जिसने लगभग अपनी पूरी ज़िंदगी रहस्यों को सुलझाने में निकाल दी थी, जिसका नाम Gaurav Tiwari था। Gaurav Tiwari Indian paranormal society के अध्यक्ष थे और उनका काम था रहस्यमय चीज़ों पर अध्ययन करना और सच सामने लाना। और भारत का सबसे डरावना किला माना जाने वाला भानगढ़ पर भी Gaurav Tiwari ने रिसर्च की थी और उन्होंने एक थियरी दी थी, ब्लैक लाइन थियरी। उनका मानना था अगर किसी की सच में रहस्यमय तरीके से मौत होती है तो उसके गले पर एक काली लाइन ज़रूर रहती है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि 7 जुलाई 2016 को उनकी उनके ही बाथरूम में रहस्यमय तरीके से मौत हो जाती है और उनके गले पर रह जाती है तो वो काली लाइन, जिसके बारे में उन्होंने ज़िक्र किया था और आज तक उनकी मौत का कारण किसी को भी नहीं पता चल पाया।